हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मारब तो ऐसे गिर रही है जैसे मनाली को बगवान एंटार्टी का बनाने के मूड वी जैन ही है तो फिर कौन है कौन है यहां कौन है कौन है कौन है कोथम, इधर मद्कल, इधर मद्चार, तुरुम्सेर बोट्चे साम्तों नहीं पड़ते हैं? मद्च, अजब तुच्छ ही साम्तों पड़तू? अरे, तुम्सेर नेटा जखने बंद करो, डैड़ घर में ही है अच्छा है, तो मैं अब डैड सी कोदम की शिकायत करते हूँ डैड, देखिए रहा है, पूरा घर गलना कर रहा है डैड, डैड, डैड डैड, डैड, डैड डैड, डैड क्पिर्च कि उपूपरी कि एख अवे थे और बालाई युर्प नप्रेट युए इख कि एख उपुई युए कि एख त ने बालाई युए कि एख युए हेलो, हाँ, वो लोग आ गये हैं, और किसी भी वक्त घर पर पहुचने वाले हैं, ठीक है वो मैं कोड़, क्या वाके लोरी, आगे बोलो, वो लोग तो नहीं आए, लेकिन यह ताबूत कोई छोड़कर गया है, और कोई यह दिख भी दी रहा है, यह जगन का ताबूत होगा, लेकिन यह तो बच्चे लेकर आने वाले थे, हां, पर बच्चे तो यह नहीं है, जब मैं तुमें काम करो दिखुर, पुराप को फोन करो, पुछो कही है वोलो हां यह आवाज तो यहां से हरी है वाफिम कि अंदर से आवाज हरी है खुल विक्रफ खुल Oh my God कुछ तो कर पड़े पॉलिस को फोन करें चल दीज एक मिनिट तुम पैनिक बत हो खोल कर देखते हैं ना पूलाँ पूलाँ काम हो गया? येस बॉस आज तो आप हमें शावर्षी देऊगे बॉस किसी उको कोई शक तो नहीं हुआ? कोई शक नहीं बॉस इतने सफाई से लाश को ठीकाने लगाया है कि उनके रूहें काप जाएंगे रूहें ये बस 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 आज तक तुने कोई काम धंसे किया है? बात करता है, मैं खुच्च चेक करूँगा अदो ये? क्या हो बस? मेरी किसमत खराब थी जो मैंने तुझ जैसे निकम्मे को काम पे रखा ऐसा क्या हो गया बस? ये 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 तेरा सफाई वाला खाम हां? तु लाश ठीकाने लगाने गया था या अपनी पूच लगाने गया था तू? पूच? अब है पूरे रास्ते पर तू खूण के निशान लाकर आया है सी आईडी वाले इसी पूच को पकड़कर हमारी गर्दन तक पुछ जाएंगे अरे तुझे कितनी बार बोला कि लाश ठीकाने लगाने के बाद सफाई पर सही से ध्यान दिया करो बोला था ना? एक बार बात तेरे भेजमेनी घुष्टी क्या? बात करता है अब क्या करें बोस? क्या करें? मैं बताता हूं तुझे, रुक मन तो करता है ना? तेरा खून भी सी रास्ते प्रपाहदू ए ए ए ए ए ए ए अरे शकल क्या देख रहा बेरी? ये ये मुसीबत को ठिकाने लगा और सफेवाई कर जी बॉस ए चल बॉस चल खुद भी मरोग और मुझे भी मरवाओ गए चल क्या समन्द के है आपका लाश के साथ? जी वो मेरा बड़ा बेटा था अपने पापा की लाश लेकर आने वाला था और गुदी मतलब ये कि इसके पती दो दिन पहले ही मर गए थे हाट अटेक से और जिसकी लाश पड़ी है पूरब वो अपने पिताजी के पार्थिव शरीर को लेकर यहां आने वाला था भाई और बहन के साथ आई और बैन वो कहा है वे वो भी गायव उनका फोन तक नहीं लग रहा है कहां से आ रहे थे हो लोग एरपोर्ट से थोड़ी देर पहले ही उनकी फ्लाइट लाइट भी थी लेकिन वो लोग तो यहां नहीं पहुचें सिर्फ कॉफिन पहुचा वो भी पूरब के लाश के स यह मेरे पती है अच्छा अच्छा मतलब दूसरी शादी है यह है सिर्फ माद भूता ही यह पूरब इनकी एक्स हजबंड की लाश को लेकर इनके करंट हजबंड के घर क्यों आ रहा था है यह मेरा घर नहीं है यह के लोरी का दस है मतलब आप घर जवाई हैं जे है यह तो आपका निजी मामला है आप यह बताइए कि यह लोग कहां से आ रहे थे और एरपोर्ट पे इने कौन रिसीब करने वाला था जगन हमारे तीन बच्चों के साथ मनाली में रहते थे दो दिन पहले पूरब का फोन आया कि हाटर ड़क से उनकी मृत्य हो गई है नहने को बोला कि उनके अंतिम संसकार के लिए वो उन्हें यहां ले आए अरपोर्ट पे वो जैसे ही उत्रे है वहां से उन्होंने एक प्राइविट टैक्सी ली यहां आने के लिए और उसके बाद प्लीज आप मेरे दोनों बच्चों को ढूड ने का लिए मायवा और गौतम कहा है कुछ पता नहीं चल रहा ठीके बाप आप चिंता मत करिये हम उन्हें जल्दी ढूड ने का लेंगे लेकित साथ देखो यह रेलगाडी कौन से स्टेशन से होके आई है चलो भाईया चलते हैं चलते हैं बाईया क्या मतलब है अपना मूदी खाने आए ता तुछ यहापर मतला यह है कि एक लाष पढ़ी हो उसका ख्वोन हुआ है किसमें ख्वोन किया यह तो आप पठाव सब और नहों हमा हम अपनलोगतो, तो मेरा क्समिरक आधा हूं aí इसको नहीं बुदा हूं तो इसके कांद में से ुथा निखलता है किया हमें बुला है नहीं, यो तो यू के सॉल कर देते, यू कुनी को पगड़ लेते और अभी, लाश को जुंगा तक नहीं, यो चल पड़ा है तो पिर मुझ खोल ना, लाश को सुहूने के बाद क्या पोता चला है, ये बताने के बगए, सरफट भागे को जा रहा है देख सारू के, दो दो बच्चे गायब है, इस आउरत के दो दो बच्चे और उपर से बाप की लाश भी गायब है लाश गायब है, तो में का करो, लाश बन के लेट जाऊ यहाँ यहाँ यहाँ, लाश ढूलना, आप लोगो का काम है, तो ढूलो ना, पूछो, पूछो किससे, ढूलो, ये कास्केट कहां से आया था, मैं क्या दूरू मैं इसमें, अच्छ तू जा, बाईया, वो तो हर केस में तुम लोगो के मेरे जरुद परती है, तुम लोग मानते काहा हो, यहाँ छोड़ो इसको अच्छ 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 पर अपने ग्यान का प्रकाश डलिया ना इस केस पे, इसके चेरे बुरा हंदिरा चाया, यह क्या प्रकाश डालेगा? तुम बो अच्छ अच्छ आगए ना सावन केजी पर आप क्यू मैदान छोड़ के भाग रहे हो? बाभी आपके अच्छ बंकिलाश आगई? नहीं तेरा बेटे की लाश आईया है चय किया के रही हो? इतना सा कुण था कून क्यो बह रहा है मुझा पाथ अच्छ आपना च्छ नो नाखोन इसके वेयरा है क्योंकि इनका खुन हो गया है क्या कहले अगरब का खुन हो गया माने वैसे आप यह मेरी बेहन और किलोरी की नना तो लेकिन दापि इसमें बुरब के लाश है तो आपके हस्पिन के लाश का है साडुके, अगर पाच साल के बच्चे की तरह मुँ बना के नकरे नहीं करता ना, तो आप तो कोई सुराग मिल जाता तुझे भाया ये, नाग के अंदर छोटे-छोटे दाने बिखाई दे रहा ना? चैद, यही अद्रेस का? किसका? उनके हस्मेंट की लाश का आज फिर किसी पैसेजर का लगेज मिसिंग हो गया? तुम लोग की बज़े से किसी दिन गवर्मेंट मुझे इस ओफिस से मिसिंग कर देगी ठीक से काम करो या सर सर आप लोग का भी कुछ मिसिंग हो आई क्या? अब लोग सेडिसे हम यहाँ पर किस पैसेंजर के बारे में पूछताच करने आये हैं आज सुबे कनेक्ट एरवेस से तीन लोग एक कॉफिन लेकर मनाली से मुंबई आये थे और वो तीन पैसेंजर यह लोग हैं यह देगे यह पुरब गौतम बद यह माया यह तीनो अपने पिता की लाश को कॉफिन में डालकर यह जी हाँ सर लाय तो थे उस कॉफिन में इनके पिताजी की लाश थे जो इनके घर तक अभी पहुंची ही बलके उस कॉफिन में पूरब कुमार की लाश पाए गई त यह कैसे हुए यह पता लगा रहा है, उसके साथ साथ, गौतम और माया यह दो बच्चे भी खाया है सर्थ, मुझे तो लगता है वो लाश कहीं श्ष। एक बात बताईए, क्या इन तीनों को को पॉफिन के साथ कोई रिसेव करने के लिए आया था? नहीं सर्थ अच्छे, एक टाम कीजिए, आपके स्टाफ ने तो मदद की होगी ने, कौफिन को उनके गाड़ी दर पहुंचाने के लिए? जी सर्थ, ज़रा उनको बलाइए जी सर्थ, मैं बलाता हूँ जी सर्थ, मैं बलाता हूँ CID साफ, हम ने खोई गढ़बन ने की है साब हम तो हमना बस काम कर ने थे साब हमना तो बस उस कौफिन को उस गाड़ी चाग़ा ने की है सिर्फ इतना बता कि जब तुम ये कौफिन यहां से उनके गाड़ी तक ले जा रहे थे तो उस दौरान उसके बीच में कभी कोई मिलने आया था या कोई यू इसे कुछ भी हुआ था क्या हाँ साब हम उन टीनों को लेकर जब यहां से बहार निगले उनके सुझ जो लड़की थी ना उसको एक फोन आया सर अथानी क्या बात हुई फिर उ अचानक से कहने लगी पार्किंग में एक नीली वैन खड़ी है यह कॉफिय नुहा ले चलो अचानक के ड्राइवर को देखा तुम्हें नहीं साब बैन के ड्राइवर को तुनहीं देखा लेकिन साब बैन का नंबर मुझे याद है गुर्प तू नंबर दो एक्स वाई जीरो टू शिक्सेट वां थी सचिन पता लगाओ इस नीले रंग के बैन का पुरप गौतोमर माया तीन बच्चे अपने पिता जगन की लाश को लेकर मनाले से मुंबई आते हैं लाश को कॉफिन में लाते हैं बाई एर मुंबई पहुँचने के बाद वो अपनी मा को फोन करके बताते हैं कि वो मुंबई पहुँच गया और साथ साथ वो कॉफिन भी वगट जब ये कॉफिन उनकी मा किलोरी के घर पहुचता है तो कॉफिन में से निकलती है बड़े पेटे पूरब की लाश जगन की लाश गायव है और उसके साथ साथ गौतम और माया दोनों बच्चे भी गायव है तीनों के तीनों गायव सर हो सकता है कि जिस वैन में वो लोग लाश लेकर जा रहे थे वो वैन कहीं रुख गई हो और शायद वहीं पे कुछ हुआ हो बास तो इसलिए तो उस ड्राइवर की जरूरत है हमें वो ड्राइवर कौन था उस गाड़ी के बारे में डीटेल को सब बुच चाहिए हमें सिर मेर्स्टेशन नमर से मेंने मालीका पता लगा है फिर मालीका कहना है कि वैन तो कुछ महने प्ले हिए बदी बारी की से प्लानिंग की है कातबनाग प्लानिंग की है ГД करूं कि सुछ मिला utiliser पूरब की लाश इस कौफिन में आई कहा से यह पूरब की नाख बताएगी बास कर्दम के जाख रिए बताएगी बास कर्दम की नाख बताएगी बास जब शुर्ट करें दिए ने किसे ने के लिएफ़ा कि बादा चाहिए रिए भी तक तो शक्त परी काम कर रहा हुआ है शक्त दूर नहीं हुआ? वो गया शक्त दूर हो गया मुझे इसकी नाक में से फोलन्स मिलें पराग कान और सालूंकी साब वो केसे पताशला है? फॉर्ञक्षिक पॉलनोलोजी से सालूंकी साब? ये क्या है? प्रेडी ये फॉर्ञक्षिक साइंस की अगले टेखनीक है सर इसमें क्या होता है? Nikhil, इस टेक्नॉलोजी से हम बहुत चोटे पार्टिकल्स लाइक माइक्रो पार्टिकल्स को स्टाड़ी करते हैं जो की फूल पॉधे, कपड़े, निट्री ऐसे कही सारी चीजों में पाए जाते हैं वाँ, क्या मात है तारीक जी लेकिन इसे बड़े ध्यान से देखना पड़ता है क्योंकि कई बर क्या होता है कि आवारा भवरे के फूल पर बैठ करके उसके सारे पॉलन्स उसके सारे पराप करण चुरा करके भाग जाता है और पूरे के पुरे मावल को गंदा कर देता है सार, पॉलिन जो है हवा और पानी से भी फैलते हैं इसमें बिचारे खाली भवरे को यह क्यों दोश दे रहे हैं करें, सही करें बिकार में खाली भवरे को दोश क्यों दे है होता यह है कि जब हम बाहर से आते हैं तो हमारे प्यूरे शरीर पर आख नाख कान गले सब पर पॉलन्स लगे होते हैं और इन पॉलेंस की जाच करके हम इपता लगा सकते हैं कि ये खास व्यक्ति किस जगे से आया है यह तो है मैं बताता हूँ यह देखो यहां पर मैंने इस से पॉलेंस ले लिए जो उसकी नाक में थे और इन पॉलेंस पे दो ड्रॉप मिठाइलमायं की डालते हैं इससे चेक करके हमें पता लगा सकते हैं कि ये फॉलेंस कैसे हैं कहां से आया है यह देखो तर यह तो नारंगी किलर में उबर क्या रहा है और अब इस आकार को हम हमारे डाटा के सेंपल से मैच करके देखेंगे ताकि पता लख सके ये पोलन किस टाइब का है पर कि दर में ठाइब पर कि ये तो पॉलन के पॉरी लाइबरेरी है एक पॉलन कहा पैदा हुआ दर्थी कहा पाया जाता है पूरी डिटेल्स है इसमें फॉरेंसिक साइंस की टेखनी की वज़े से क्राइम इस्पोर्ट का पता लगाने बड़ा असान हो गया है मिल गया मैच ये मारी गोल्ड है जिसका हाइबरिड नाम वर्यासाग गोल्ड 63 है ये वराइटी पूरे साल पैदा होती और धानी खेत में पाई जाती धानी खेत चलो कम से कम ये तो पता चल गया कि खोन कहा हुआ है चलो ये है धानी खेत सा विर्वायन यही पर लाया गया था ये टार मार्स तो हैं सरे यहां पे बस ये उसी जाहन के तायरों के निशन है और तो जगन के लाश उन्हें ने यही कहीं फेकी होगी पर सर इतने बड़े खेत में आम उसकी लाश डूमनेंगे कैसे ये बताता हूँ बस तो कब बताएगा क्या मोरोग भू लाना पड़ेगा बता रहो मैं अलुखरते क्यों एक ने ठोका ये देखी ये मैंने फूल के पोले निकाले अदे मैं जिस दिशा में उड़ाम गा और उड़कर के जहां जाएंगे समझ लो फूल दूर उप्सी दिशा में गुए है लेकिन सर यहां तो हावा ना के बराबर ये कर से पता चलेगा के हावा किस दिरेक्शन में यह मुर्ग बतायेगा मुर्गा आ किसान लोग अपने खेत में अक्सार लगाते है इस मुर्गे से पता चल्दा है हुआ थावा रुख कांपर रहे जिस तरफ हवा चल्तिया न उस तरफ यह मुर्गा मुडता है और इसका फाइदा होता है पेस्चिसाईश दालने में किसा हा चोलो देखो जरा असपस कुछ दिखते हैं क्या सर आप सवाव कोई लिठा है चोलो देखते है अलो वो अज़ टो जगन है सब कि ये जगन की लाश हमें गेंदे के खेट में से मे laugh कॉन कर सकता है कॉन मार सकता है जगन को कॉन मार सकता आपके बेटे को किसी के साथ इनकी कोई दुश्मनी थी मुझे कि मसए पशक नहीं तो यहीं यह मामला प्रॉपर्टी से रिलेटेड तो मैं अब हम बन के उशब करने हैं? क्यों नहीं? जगन जी अमीर आपमी थे, मनाली में सेप के बाग थे, जमीन जायदाद थी उनके मरने से और उरप के मरने से और दोनों बच्चों के गायब होने के बाद प्रॉपर्टी तो आप लोग कोई मिलने माली है ने? देखे सर, आपको बहुत बड़ी गलत फैमी हो रही है हमें तो यह भी नहीं पता था कि जगन के पास इतनी प्रॉपर्टी है सेप के बगान है और वैसे भी मेरी अच्छी खासी नौकरी है अच्छी खासी कमाई है मुझे और क्या चाहिए जिंदगी में? और मेरा तो इनसा से कुछ लेना दे नहीं है मुझे तो प्लीज दूरी रखिए देखिए मैं अपनी फैमिली और अपनी वाइब से बहुत खुश हूँ मुझे और कुछ नहीं चाहिए अच्छा तो आपके कहने का मतलब है जो कुछ भी लेना देना है वो कि लोरी जी के लेना देना है देखिए सज़ आपलोगा मेरी पच्चों को डूडने के बचाहे मुझ पर और मेरे परीबार पर शक्त कर रहे नहीं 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 कि लोरी जी हम आप लोगों पर कोई इल्जाम नी लगा रहें कि लूरी हम तो बस सच्चाई जाने की कोशिश कर है कि एक बात जरूर को ना अप लोगों को सच्चाई आप के लिए बहुत फायदे मन होगी तारीका, इस ताबूत के जिस तारीके के निशान लगे हुए ना उससे तो लगता है इस ताबूत को काफी दूरुता गसिता गया है कि एक जिशान करो कि जगे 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 लगे लगी हुए इस मिटी का सेंपल ले लो यह मिटी वताएगी की ताबूत काहा जाया है मगर सार खून कहा हुआ है वो तो मैं पता चल गया ना यह तरिक, यह स्पालाग गया लेकिन रिप ऩ, उस वहन के बारे मों कुछ पता निए लगा है जिस वहन में खूल हुआ है जिस वहन में नीज एक लाश कायब होगी उसके बारे मिचछ नी पता है यह काम करो, इस मिट्टी का सेंपल ले लो फिर इस मिट्टी को हम मढम्बे के सोयल मैप से लेच करके देखें लेकिन सर, मुंबल के सोयल मैप के कौनसी मिट्टी का फैलाव कहा तक है, यहमें कैसे पता चलेगा? You trust me रहा है? Cause तो फिर सेम पर लें लो, फता लगेगा, बिले भी. अरे, सालू के सब, फिर से पढ़ाई शुरू कर दिया अपने? क्या दरें तुम लोगों की मदद करने के लिए पढ़ाई तो करनी पर दिया? अरे, लेकिन ऐसा है क्या इस ताबोत में जो नी मोटी किताब की जुरत पढ़गी? किस पढ़ाई की जुरत क्यों पढ़ी? ताबोत पताएगा. वो केसे? कॉफिद में मिले इस मिट्टी का हम सेडिमेंटेशन टेकनिक से अनालिसिस करेंगे. उससे सब पता चल जाएगा. यह देखिए. यह देखिए. यह दो गाल्स यह से कुछ लग़ा है? यह देखिए. और देखो. यह दास नहीं है. यह देखिए. जहां पर गुड़ बंगता है? मतलब यह ताबूत वहां पर ले जाया गया था जहां पर गुड़ बनाया जाता है. शुगर फैक्टरी. मुंबई के आस-पास 2-4 शुगर फैक्टरी हैं. अजा, शुगर साब, यह देखिए किस एरिया के है, कुछ पता चल सकता है? हाँ, बिल्कुल पता लग सकता है. इस मिट्टी में 40% सैंड है. और इतनी सैंड परसंटेज वाली मिट्टी, मुंबई के पहार, कन्ना-कावडी वाले इलाके में लगभा 30 km के एरियान पही जाते हैं. यह मिट्टी ज्यादा रेट और ज्यादा आइरन होने की वज़े से काली दिखाई देती है. सचिन, पता कर उस एरिया में कोई शुगर मिला गया? चंगनलाल शुगर मिल यहां तो लोग आ जा रहे हैं, चैल पैल है. यहां पे खून ही खून करके कैसे निकल गया? और तो, लाशों की अदलाब अदली भी की है. डॉक्टर सालूंके ने शुगर मिल की बात की थी. और यहां आसपास 30 किलो मिल तक यही एक शुगर मिल है. हो ना हो, खून हुआ तो यही है. चले, सब पूछते हैं. अरे, सुनो. जी. तुम यहां के सेकुरिटी वाले हो? जी हां. तुम यहां पर अकेले ड्यूटी पर होते हो या और भी कोई है, जो शिफ्ट में आते जाते हैं? हम पूरे टाइम अकेले काम करते हैं. तुम यह पताओ, और आपने दिमाग पर जोड डाल के बताओ, कि तुमने कोई ताबुत देखा हैं? कहें डरा रहे हैं, यहां ताबुत कैसे देखेंगे? किसी नीले कर रंग के वैन को देखा, जिस पर शख हुआ हो तुमें? साहब, वैसे तो हम सब पर शख करते हैं, लेकिन नीले कलर की गाड़ी काउनों नहीं देखे हैं साहब, आप समझ रहे हैं ना? अच्छा, चलो एक बात बताओ, यहां पर ऐसी कोई और भी खाली जगे हैं, गोदाम जेसी? हाँ साहब, एक पुराना गोदाम है हमारे मालिक के, चली यह दिखाते हैं चलो दिखा, दिखा, चली यह आईए साहब, यह है पुराना गोदाम तुम ज़रा बाहर जाओ, ठीक साहब गेट तो काफी बड़ा है, हाँ, वेन असानी से कुछ सकती है पीश्यके को देखके लगता है के काफी समय से कोई आया नहीं है यहाँ काफी समय से कोई आया नहीं है यहाँ, तो फिर यह बोरिया इसी रख्किंगे से गई और यह उपर से डार पाओ लेना, ज़रा देखो तू, नीचे क्या है यह देखा यह क्या है, यह अगवाद है ज़र यहाँ पे तो पूरे वैन को यह दफना दिया है और यह देखिए, वही नमबर है, XY02-6813 चेक करूँ, चेक करूँ, देखो इतना सारा खोन लगता है, 27 गंटी से ज्यादा पुराना है अब जी इतलाश, इसी वैन में से ले जाए गई है, काम करते हैं पूरी की पूरी वैन को फॉरें से की लैब बेजते हैं झाल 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 पूर विलाकुछ आँ आपरिका, विलातो है बहुत कोछ लेकिन जो कुछ मिला है उससे हम खूली को सजा तो दिलवा सकते लिकिन बच्छों तक नहीं पॉन सकते हैं सर टाइम बहुत कम है हमारे पास, कहीं बच्चों को नहीं नहीं तारिखा बच्चों को कुछ नहीं हो ले तुम आपड़ेगा लेके इन सबसे पहले हमें ये पता लगाना पड़ेगा तो गेराज में डंफ होने से पहले ये वैन आखरी बार कहां हो कर क्या है तो ये कैसे पता लगाएंगे हम, हमने पूरी वैन चान मारी है तुमने वह कावट सुनिये, किसी जेंटलमेन को देखना हो तो सबसे पहले उसके जूतों की तरफ देखो हम भी इस गाड़ी के जूतों की तरफ तेखे मतलब? मतलब साप है तारीका? सिब पर हम इस वैन के टायरों को चेक करेंगे तारीका ये वैन जहां से भी होके राई है उस जगे के निटी के कान इसके टायरों पर चिपके होगी और वो बताएंगे कि वैन कहां से होकर तरफ गया है करेक्ट हाँ तरेक, कमसे पता तो दुशा? हास बढ़ी दो प्रशब्यास कबड़ेट! है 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 हाईचै! कर दो यह है? एसोब एकसिती है हाई है कर दो हालो! हाह, तरीकर जी हाह, बश्रीजी उस वह एैंसे कुछ इविडस्ट मिला? है मिला तो है, लेकिन मुझे नहीं पता जाना जाना पता ही नहीं रहे हैं. अरे क्यों? डॉप्टरसाब हैं का? यहीं पे हैं, कूद रहे, गॉट इट गॉट इट कर रहे. घ्रे उन्हें ऐसा क्या मिल गिया, कि जो बरसाट की मेटे की तरह कूद रहे? पताने मुझे कुछ नहीं बता रहे, क्या सफेद रंग का एरो मनाया है पेड़ पेड़ पे अजय खीक है डूटेंगे और वैसे वहां पोजीशन क्या है यहां की सिचुएशन तो कंट्रोल में है लेकिन हमारे सामने जो नजारा है उससे देखकर तो हमारे होशी उड़ गएं सार कोई बात ने हम लोग पहुंच आप लोग कोई बताएंगे क्या हो रहा है कैसे मेरे बच्चे ठीक तो है पीस कुछ बताईए मैम जरा धीला जरकिए सब कुछ पता चल जाएगा कुस पताया होगा ना फोन पे उसने आखिर हमारे बच्चे मिले की नहीं मिले कुस तो मालूम होगा ना देखिए अभी कहने सुने से कुछ नहीं होगा जो भी है माँ पे चलने के बाद ही पता चलेगा अरे पता तो तब चलेगा जो आप पहुचेंगे अगर भालू शेर चीतों को पता चल गया ना क्या हम लोग यहा है तो दुनिया में किसी को हमारा पता नहीं चलेगा आप फिकर मत कीजे प्रिती सर उस पेर से राइट लेकर 200 मीटर स्ट्रेइट आजाएए 200 मीटर राइट में चली जल्दी चली कोई मुझे बताएगा हो क्या रहा है मेरे दिल बैठा जा रहा है कई मेरे गौतम और माया को कुछ होतों ही गया बास बास आप नहीं चला रहता है अब नहीं चल पाऊंगे देखें पीछे चूटने वालों को जानवर चोड़ते नहीं है लंच यह डिनर में खा लेते हैं बैली मैं आगी जाती हूं आप लोग मुझे फोलो कर यह तो साबल के साबल के साबल के आख श्रया सर बूदी के सर माय कोर यह जद बच्छों नीचे होता है पागवान क्या है चटके यह क्या मजाक है सर जब आप लोग ने देखा किये लोग यहायत इन्हें उट इन्हें छुडवाया क्योंने नीचे क्योंने उतारा सर पिर पचाला मेरे बच्छों को उच्छे स्रया समाद आया घबरा उमर स्रिक्थ़र देखाली तर शरोगं मेरे जश्द़क्स कि अपने थीक हो ना बंद कीजी अपना नाटक हमारी इस हालत के जिम्मेदार आप ही है बच्चे कहते है ना हमें तो क्यो डाल अपने बच्चो को मौत के मूँवे अच्छावा CID टाइम पे आ गई है बना अपने भईया की तरह हमें भी मार दिया होता क्यों कि लोरीजी ये बात क्या है बच्चे आप ही पर इल्दाम लगा रहे हैं मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं तो इलों से इतना प्याह करती हूँ मैं क्यों आरोंगे इलों को बात तो सही है सवाल जायज है एक माँ अपने ही बच्चों के साथ ऐसे कैसे कर सकत और स्कीने ने हमें यहां का पता बता दिया ये लोग कोने सार अए मैडम को पोज रही बताओ यहाँ खातिरदारी करें ने और खातिरदारी के सुरोत लिए लेगी साफ पहले मुझे एमरजिंसी वाड़े भथी करा दीजिए अटियों से बड़ी अजीव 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 अगरी तक नहीं हुँ आप नहीं वह वह ऐसाफ यमाग तो नहीं खराब हो गया तुम लोगा क्या बॉल रहा तुम है वाकिए आप मुल्टी टालेंटेड़ है हास्बेंड कम किड्नापर कम मृडरर अल-इन-वन क्या बात है विक्रम तुम भाईया क्यों किया तुमने इसाथ? और क्या करता? इसके तीनों बच्चे मेरे चाती पे साप की तरह लोट रहे थे फिक्राव तुमने बोला था कि तुम हमारे बच्चों को मुझ से भी जादा प्यार करोगे और तुमने एक बेटे को मार दिया और बागी दो को मारने की साज़िश्की जिस मकसद के लिए मैंने तुमें फसाया उस पर तुमने पानी फेर दिया तुमें फसाने का मेरा सिर्वेग ही मकसद था तुम्हारी प्रापर्टी तुम्हारा परसा लेकिन तुमने अपनी सारी प्रॉपर्टी अपने बच्चों के नाम करती क्या करता मैं और तो और तुम अपने पुराने पती से भी मिलने जाती थी तुमने कभी सोचा कि मेरे अंदर क्या होता था मैंने एक दे साइट कर लिया तुम्हारी पुरानी फैमिली को ही तुम्हारे रास्ते से हटा दूख और असलिए सबसे पहले तुमने जगन को रास्ते से हटाया क्यों? हाँ इसलिए मैंने अपने रास्ते से सबसे पहले अपने पहले काटे को हटाया जगन को अपनी पत्नी को जूट बोला कि मैं बॉम्बे से बाहर जा रहा हूँ और एक दिल सुचा था? जगन के बॉत के बाद तुभारा जुका तुम्हारे बच्चों के लिए कप होगा लेकिन मैं गलत तुम्हारा तो और बढ़ गया और तो और तुम्हें उन्हें साथ रखने का फैसला कर लिया पर यह बात तुम्हें बरदार्श नहीं होई इसलिए तुम्हें इन दोनों को भी रास्ते चाहड़ाने का फैसला किया क्यों? विक्रम मैंने तुम पर इसना परोजा किया तुम्हें सब बढ़ बात कर दिया मैं तुम्हें नफरत करती हो नफरत शयदाद की लालच में के तुम्हें जो मौत का खेल खेला है उसका अंजाम भी मौत है भासी होगी तुम्हें भासी तुम्हें पूदाद की लाओी तुम्हें जो मौत भासी